आप मेरा बात सुनिए, चाटुकर्ता वाला काम मत कीजिए, मेरा बात सुनिए।
अश्लीलता का बात कर नहीं नहीं है। चाटुकार देखिए अब हो गया ना हो गया ना आ गए ना असली औकात पे।
Pawan singh जो है ना, हो गए क्या? हाँ दम औकात पे रहेंगे।
चाटुकारिता का बात आप क्यों किए?
हाँ करेंगे।
हमने आपसे पूछा आप अश्लीलता का मुद्दा उठाते हैं। यानी कि Pawan singh करे तो अथी लीला उसका खेसारी लाल कर दे तो कैरेक्टर ढीला।
हो जाता है। Pawan singh, हम तो अच्छा अभी आप लगा लीजिएगा, धन्यवाद, हम ज़्यादा ऐसे लोगों को इंटरव्यू नहीं देते हैं।
ये कौन सा पैमाना है आपका? हाँ। तो चलिए देख लीजिए जब जब Bhojpuri सिनेमा का नाम आता है तो फिलहाल अभी के दशक में दो ही स्टार बोले जाते हैं।
जयराम
एक Pawan singh ले लीजिए और एक लीजिए खेसारी। दोनों जब मन आते हैं मीडिया में हाईलाइट होने के लिए एक दूसरे को गाली गलौज करने लगते हैं। कोई अपने फेसबुक प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करता है, कोई दूसरे फेसबुक प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करता है। अभी ताज़ा मामला है, Pawan singh और खेसारी फिर एक दूसरे पे कमेंट करने लगे हैं। आइए इन्हीं सब मसलों पे बात करते हैं। समीर चौधरी जी से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं उनका क्या कुछ कहना है। समीर जी, Bhojpuri में सिर्फ पवने और खेसारिया का मामला चलेगा, फिर वो दोनों एक दूसरे को तंज कस रहे हैं, क्या बोलिएगा?
देख देखिए, हम तो पहले यही कहना चाहेंगे ना कि आप पहले फरिया लीजिए कि आप बाप बेटा का रिश्ता रखना चाहते हैं कि साला बहनोई का।
किसको ही बात बोल रहे हैं?
खेसारी लाल को बोल रहे हैं जी, ये लगी कि कभी आप बोलते हैं कि Pawan singh हमारे बाबू समान है और कभी आप आके इंटरव्यू में बोलते हैं कि हम मजाक कर रहे हैं, तो मजाक आदमी साला बहनोई से ही करता है, समझे कि नहीं?
हाँ हाँ।
दोस्त तो आप बना नहीं सकते हैं क्योंकि दोस्त कोई बाप को नहीं बनाता है। ये आप पहले ही डिसाइड कर लीजिए खेसारी लाल जी कि आप बनना क्या चाहते हैं।
अब Pawan singh भी तो उनको कुछ ना कुछ बोल ही देते हैं, तो Pawan singh के बारे में क्या बोलिएगा?
भैया अभी हम आपको दो थाप मारेंगे तो आप हमको कोची कीजिएगा, क्या कीजिएगा, मारिएगा ना?
हाँ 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 बोलिए ना।
हाँ बोलिए, वही में बोलिए। हाँ तो यही कह रहे हैं कि जब उंगली नहीं कीजिएगा तो दर्द होवे नहीं करेगा, तो उंगली किया तो अगला को दर्द हुआ,
हाँ। आ, क्या जर, आ, क्या जरूरी है हमेशा उनको उगनी उगनी करना? Pawan singh को उगनी करने से क्या फायदा मिलेगा?
वही ना, वही वो, वो फायदा नहीं मिलता है।
खेसारी को क्या फायदा मिलेगा? वो तो खुद सुपरस्टार है, क्या फायदा है बताइए?
अभी आप कैसे चर्चा का विषय बना के हमरा से बात कर रहे हैं?
हाँ।
यही चर्चा का विषय में खर्चा हो रहा है।
हाँ।
किसका खर्चा? लोगों का इंटरनेट का खर्चा, वो खर्चा का रुपया आ रहा है कहाँ?
हाँ। हाँ।
पत्रकार बंधु लोग कमा रहे हैं। अब इसमें अगला का कुछ नहीं जाता है,
हाँ। क्या खेसारी को पैसा घट गया है?
ओकरा पैसा थोड़ी आप लोग दे दीजिएगा, दे दीजिएगा उसको, चाहे हमरा दे दीजिएगा।
हाँ।
इस सब एगो चर्चा का विषय बना के रखता है, समझे कि नहीं?
हाँ। यानी खेसारी लाल चाहता है कि हम चर्चा में रहें, जब तक Pawan singh का नाम नहीं लेंगे खेसारी लाल को लोग भूल जाएंगे।
ऐसे भी कभी भी विवाद जो होता है ना, तो देखे होंगे ये हमेशा पवन सिंह से विवाद में लगता है, ये और कोनो के नाम काहे नहीं ले लेता।
हाँ।
हम तो कहेंगे ना, अगर आपको अगर हिम्मत है या गुब्बत है ना, तो कभी आनंद सिंह के बारे में टिप्पणी करके दिखा दीजिए, कभी सूरजभान सिंह के बारे में टिप्पणी करके दिखाइए।
अच्छा ऐसा अच्छा ऐसा क्यों ऐसा क्यों प्रतीत हो रहा है कि आप हमेशा खेसारी को ही टारगेट करते हैं? Pawan singh भी तो अश्लीलता गाना गाता है, आप अश्लीलता पे हमेशा मुद्दा उठाते हैं, आप Pawan singh को टारगेट क्यों नहीं करते हैं?
खेसारी आपके गांव का है तो नहीं है तो काहे लोग आप चर्चा का सुन लीजिए, आप ही सुन लीजिए मेरा बात, आप मेरा बात सुनिए, चाटुकर्ता वाला काम मत कीजिए, मेरा बात सुनिए।
नहीं है मेरे गांव का, बिहार का है। हम च... नहीं नहीं, हमको एक बात बताइए, आप जब अश्लीलता का बात कर नहीं नहीं है चाटुकार देखिए अब हो गया ना, हो गया ना, आ गए ना असली औकात।
Pawan singh जो है ना, हो गए क्या?
क्या?
पे चाटुकारिता का बात आप क्यों किए?
हाँ दम औकात पे रहेंगे। हाँ करेंगे।
हमने आपसे पूछा, आप अश्लीलता का मुद्दा उठाते हैं, आप मनी मनी, Manimiraj को टारगेट करते हैं।
हाँ तो गलत है कि नहीं Manimeraj?
पहले सुनिए पहले सुनिए, आप मनी मिराज को टारगेट करते हैं, आप खेसारी लाल को टारगेट करते हैं, आप Pawan singh को टारगेट करना भूल जाते हैं।
हाँ पहले सुनाइए।
क्या Pawan singh अश्लीलता Bhojpuri में नहीं फैलाता है?
जहिया Pawan singh किसी को उंगली कर देगा और दर्द होगा उस दिन आप मेरे पास आइएगा।
हाँ, उंगली से मतलब नहीं, जब आप अश्लीलता पे मुद्दा उठाते हैं तो Pawan singh को क्यों भूल जाते हैं? Pawan singh भी वही है, वही Bhojpuri स्टार है कि जो कल को अभी भी वर्तमान में जो एक उसका गाना आ गया, क्या हुआ उसमें आपको अश्लीलता नजर नहीं आ रहा है?
तो पूछिए ना कि Pawan singh अभी बताइए, अभी अभी Pawan singh केकर मैया के चोली पे गाना गा दिया है, बताइए हमको।
आप Pawan singh पे टारगेट क्यों नहीं करते, उसमें सॉफ्ट आप क्यों रहते हैं? हाँ, अरे फिर हम बोल रहे हैं, आप हम बोल रहे हैं जो गलत है सो गलत है। आप पैमाना परस पे क्यों बदल देते हैं कि Pawan singh गाता, उसके प्रति कहीं ना कहीं आप कोई भी इंटरव्यू ले लीजिए, कहीं ना कहीं लोगों को आभास होता है कि आप Pawan singh पे सॉफ्ट रहते हैं और हमेशा Khesari lal yadav को आ, हमें रोषित रहते हैं, ऐसा क्यों होता है?
कोई नहीं सॉफ्ट रहता है। आप आप मेरा जाके वीडियो उठा के देख लीजिए, सुन लीजिए, जनता जंक्शन से लेके पब्लिक जंक्शन से लेके एक्सपोज मीडिया से लेके आप जाकर देख लीजिए कि जब हम रेलते हैं ना तो हम पीछे मुड़ के नहीं देखते हैं कि कौन है।
जितने भी वीडियो है हम बोलते हैं नाइन्टी परसेंट जी जी हाँ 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 Pawan singh को रेलते हैं।
जिस दिन कोई गलती करेगा उस दिन हम किसी को नहीं चिन्हेंगे।
हाँ, हम पूछ रहे हैं Pawan singh अश्लीलता गाना गाया है कि नहीं गाया है?
पवन भैया हमार गलती कर ही नहीं सकता।
अश्लील गाना नहीं गाया है।
अरे गाया होगा, गाया है, बहुत विधायक बहुत नेता जेल खट के है तो सब मने कह दिए है, सब खराबे आदमी हो जाता है।
हाँ, यानी कि Pawan singh करे तो अथी लीला, उसका खेसारी लाल कर दे तो कैरेक्टर ढीला, ये कौन सा पैमाना है आपका?
Pawan singh हम तो अच्छा अभी आप हमको Pawan singh के विरोध में लेके आ रहे हैं कि खेसारी लाल का बात सुनना है।
हम विरोध में नहीं, आप अश्लीलता के खिलाफ बोलते हैं तो अश्लीलता का मतलब है कि जो गलत है सो गलत है। अगर Pawan singh गलत है तो वो भी गलत है, अगर Khesari lal yadav गलत है तो Khesari lal yadav भी गलत है। दोनों में से आप Pawan singh को क्यों हमेशा डिफेंड करते हैं?
सुन लीजिए पत्रकार महोदय, पत्रकार महोदय हमार बात को सुन ला पहले, ज्यादा न उछला, कारण बता देता नहीं।
जी बोलिए। जी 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 हाँ, कारण बताइए।
हाँ, जिस दिन Pawan singh भी अगर वैसा कोई गलती करता है तो आप ही मेरे से आके पूछिएगा, और ये जो वीडियो में अभी कितना पूछे हैं ना तो कटिंग करके लगा लीजिएगा।
हाँ,
धन्यवाद, हम ज़्यादा ऐसे लोगों को इंटरव्यू नहीं देते हैं। जय राम जी।
तो चलिए देख लीजिए, जब मीडिया सच्ची बातें लोगों से पूछता है तो इसी तरह लोग एक्सपोज होते हैं। जब हमने उनसे पूछा कि आप बोलिए कि Pawan singh के बारे में, तो वह नहीं गए, वह हाथ जोड़कर चल गए। आप लोग इस वीडियो को वायरल करें और जहां से जहां तक है लोगों तक सच्चाई दिखाइए। जब पत्रकार सच्ची और कड़वा सवाल जब पूछने लगता है तो लोग इसी तरह हाथ जोड़ के भागते हैं। धन्यवाद।